कितना, कब, क्यों maintenance या alimony कोर्ट अवार्ड करेगी काफ़ी ज़रूरी हो जाता है। इस वजह से हम इस पर्टिकुलर वीडियो में ज़रा समझेंगे कि किन बातों के ऊपर ध्यान रखा जाए, कब आपको maintenance या alimony मिलता है, कोर्ट किन आधार पर आपको ये पैसे अवार्ड करती है, और ये कोर्ट का डिस्क्रिशनरी पावर होता है, लेकिन कोर्ट किन सारे पैरामीटर्स को ध्यान में रख करके maintenance या alimony अवार्ड करती है, इस पर्टिकुलर वीडियो में ज़रा हम जानेंगे, समझेंगे। आप सभी ने शुरुआत अशोक पांडे के साथ Legal Advice में की है। आप सभी का स्वागत है। नए हैं सब्सक्राइब जरूर कर लें। कानून की जो जानकारी है लगातार इस चैनल के माध्यम से हम आप तक पहुंचाने का करते हैं प्रयास। चलिए बात करते हैं आखिर वो कौन सी कंडीशन है, कौन से स्पेशल कंडीशन है जिसे कोर्ट ध्यान में रखती है, यानी how the amount of quantum alimony is to be decided by the court. कब, कैसे, क्यों, जरा समझते हैं। ये डिपेंड करता है आखिर कुछ स्पेशल पैरामीटर्स पे। स्पेशल पैरामीटर जैसे दोनों जो स्पाउस हैं, जो पति और पत्नी हैं, उनकी इनकम क्या है, अर्निंग क्या है, क्या वो घर में खाना तो नहीं बना रही, क्या वो जॉब कर रही है लेकिन उसकी जॉब काफ़ी कम पैसों की है, पति की जॉब जो वो कर रहा है उसकी इनकम उससे काफ़ी ज़्यादा है, इस बात के ऊपर डिपेंड करता है। नेटवर्थ कितनी है, यानी पति के पास तीन चार घर हैं, उसके पास एग्रीकल्चरल लैंड है, दो तीन गाड़ियाँ हैं, सब कुछ है, लेकिन पत्नी के पास में क्या है, क्वेश्चन मार्क और इज इक्वल टू जीरो, कुछ नहीं है। ऐसी स्थिति में कोर्ट डिपेंड करेगी। इन्वेस्टमेंट, आपने म्यूचुअल फंड्स में, डिबेंचर्स में, बॉन्ड्स में, घर में, प्रॉपर्टीज में, हर जगह इन्वेस्टमेंट करके रखा है, आपके नाम पे सब कुछ है, पत्नी के नाम पे क्या है, question mark is equal to zero, कुछ नहीं, कोर्ट अवॉर्ड करेगी। यानी फाइनेंशियल जो नीड्स है वो कोर्ट देखती है कि आपके पास में क्या फाइनेंसेस हैं, आपकी स्टेटस, फाइनेंशियल स्थिति क्या है, और इन्हीं सब चीज़ों के बेस पर कोर्ट डिपेंड करती है, डिसाइड करती है कि आखिर कितना maintenance या alimony मिलना चाहिए। और साथ ही साथ लाइबिलिटीज, ये भी तो ज़रूरी है। आपके लोन कितने हैं, किस बात के लिए आपने लिया हुआ है, कितनी ईएमआई कट रही है, इन सारी चीज़ों को कोर्ट ध्यान में रखती है। लेकिन जनरली जो सुप्रीम कोर्ट के काफ़ी सारे जजमेंट्स को अगर आप गो थ्रू करेंगे तो आपको ये ज़रूर समझ में आएगा कि जो maintenance या alimony का प्रोपोर्शन है वो पच्चीस से तीस परसेंट या कम से कम बीस परसेंट, पच्चीस से तीस परसेंट तक हस्बैंड की सैलरी का दे दिया जाता है और पत्नी के द्वारा ले लिया जाता है लगभग, अगर आप काफ़ी सारे जजमेंट्स को गो थ्रू करेंगे। हालांकि ये court to court, case to case depend करता है, पैरामाउंट कंसिडरेशन जो होते हैं वो अलग होते हैं, लेकिन उसके बावजूद बीस से तीस परसेंट आप ये मान के चलें जो maintenance और alimony है वो अवार्ड। अब कोर्ट ऑब्जर्व जो करती है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें होती है, और ऑब्जर्वेशन में कोर्ट इन बातों के ऊपर ध्यान देती है कि अगर मान लीजिए कि जुडिशियल सेपरेशन का केस है, यानी मैरिटल सेपरेशन है या डाइवोर्स का केस है, ऐसी स्थिति में डिपेंड ये करेगा कि भाई पति पत्नी के साथ में कितने समय रही। ऐसा तो नहीं आज शादी की, दो दिन रही, दोनों के बीच में झगड़ा हुआ, पत्नी अलग हो गई, पति अलग हो गया, अब वो MEINTENANCE और ALIMONY क्लेम कर रही है, भैया दो मुझे तीस परसेंट। अरे क्यों, आपने दो दिन ही तो दिए हैं, लेकिन ऐसा तो नहीं कि आपने अपनी ज़िंदगी के दस कीमती साल दो बच्चे दिए। ऐसी कंडीशन में तो आप फंस गए, आपके पास अब अगला कोई ऑप्शन नहीं। कोर्ट आपको अप्रिशिएट करेगी, कोर्ट आपको बेहतर अवार्ड करेगी MEINTENANCE या ALIMONY, क्योंकि आपने ज़्यादा समय दिया है। पच्चीस साल अगर आपकी ज़िंदगी के चले गए, मतलब आपने सब कुछ दे दिया, सब कुछ पति के नाम पे, आपके नाम पे कुछ नहीं। कोर्ट इस बात को भी ध्यान रखेगी। लेकिन अगर दस दिन हुए ना, तो निश्चित तौर पे आप ये मान के रखिए कि वहाँ पर आपका मामला जो है वो कमज़ोर है। दूसरा, एज ऑफ स्पाउस कितनी है, वो यंग है या थर्टी फाइव फोर्टी के एज के हैं या फिफ्टी फाइव सिक्सटी सेवेंटी के एज के हैं, ये भी कोर्ट देखती है कि उनका एज क्या है, रिलेशनशिप की एज वो भी और आपकी एज वो भी। अब इक्वलाइज करने की कोशिश करती है इकोनॉमिक कंडीशन, यानी जैसे मैं फॉर एग्जाम्पल बीस हज़ार रुपये हर महीने कमाता हूँ, मेरी पत्नी भी बीस हज़ार रुपये हर महीने कमाती है, हमारे बच्चे नहीं हैं, तो ऐसी कंडीशन में कोर्ट बोलेगी रहने दो, छोड़ो, अलग अलग हो जाओ, लेकिन आपको MEINTENANCE वगैरह नहीं मिलेगा, भाई बराबर ही तो कमा। ऐसी कंडीशन जहाँ पे मैं दो लाख रुपए कमाता हूँ, मेरी वाइफ जो है दो बच्चों के साथ में केवल बीस हज़ार रुपये कमा रही है, कोर्ट बोलेगा इधर आओ, पैसे दो, चलो, ऐसे नहीं चलेगा। तो ऐसी कंडीशन आपको समझनी पड़ेगी। कोर्ट इक्वलाइज करने की कोशिश करती है कंडीशन को, दोनों को बराबर तराजू पे नापने की, तौलने की कोशिश करती है अपने पैरामीटर्स पे। तो इक्वलाइज जो इकोनॉमिक कंडीशन होती है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और उसी के आधार पर डिपेंड करता है कि आपको कितना MEINTENANCE देना पड़ेगा और आपको कितना MEINTENANCE मिलेगा। एक और कंडीशन है एम्प्लॉयमेंट की। एम्प्लॉयमेंट यानी जहाँ पर कोई गवर्नमेंट जॉब कर रहा है, भाई फिक्स है, आएगा ही, जाएगा नहीं कभी। लेकिन जो प्राइवेट जॉब कर रहा है, कम जॉब कर रहा है, कितनी जॉब कर रहा है, सस्टेनेबल है, अनसस्टेनेबल, परमानेंट है, टेम्परेरी है, इन सारी चीज़ों के ऊपर भी ध्यान देती है। आपका करियर, आपका प्रोफेशन क्या है, ऐसा तो नहीं कि आप खूब भर भर के कमा रहे हो लेकिन आप दे कुछ नहीं रहे हो, देने के नाम पे आप रो रहे हो। तो ये कोर्ट ध्यान रखती है। चाइल्ड की कस्टडी किसके पास, अमूमन माँ के पास रहती है। हाउस वाइफ है अगर वो, माँ के पास बच्चे की कस्टडी है, तो भाई वो क्या करेगी, बच्चे का पालन पोषण, उसका एडुकेशन कैसे करेगी। आप अपना ईगो अगर लेकर के बैठे हो, कोर्ट को इससे कोई मतलब नहीं। आप MEINTENANCE दो, बच्चों का नुकसान नहीं होना चाहिए, पत्नी का नुकसान नहीं होना चाहिए, इस बात को कोर्ट ध्यान रखती है। आपके लाइबिलिटीज़ कितने हैं, आपने घर, दुकान, मकान किराए पर लेकर के रखा हुआ है या आपका खुद का है, आपने वो लोन लेकर के रखा है, आपकी ई एम आईज जा रही हैं, आपकी सैलरी, क्रेडिट कार्ड, सारे इस चीज़ों को कोर्ट कंसीडर करती है। और नाव्या वर्सेस शिव प्रसाद का जजमेंट 2015 सुप्रीम कोर्ट का काफ़ी इंपॉर्टेंट, जहाँ पर कोर्ट बोलती है कि भाई ये सारे पैरामाउंट कंसिडरेशन को देखो, उसके बाद में आप MEINTENANCE अवार्ड करो तो बेहतर होगा। जिन सारे एस्पेक्ट के बारे में हमने बात की, कोर्ट इन्हीं सारी चीज़ों को ध्यान रखती है और MEINTENANCE या ALIMONY अवार्ड करती है। तो दोनों स्पाउस की इनकम क्या है, नेटवर्थ क्या है, इन्वेस्टमेंट क्या है, अदर फाइनेंशियल नीड्स या लायबिलिटीज क्या है, सुप्रीम कोर्ट जनरली बीस से तीस परसेंट अवार्ड करती है। डिपेंड करता है ड्यूरेशन ऑफ मैरिज, दस साल की शादी है या दस दिन की शादी है, दोनों स्पाउस जो है पति पत्नी उनकी एज कितनी है, वो पाँच दस साल के रिलेशन में हैं या उससे भी ज़्यादा उनको समय हुआ, उनका जो करियर है वो क्या है, उनके हेल्थ क्या है, हेल्थ यानी बीमारी मार तो नहीं है, उनकी तबीयत वगैरह का तो सब ठीक ठाक है, या मेडिकल एक्सपेंसेस भी कवर करती है, बच्चे की कस्टडी किसके पास में है, लाइबिलिटीज, एसेट्स, लोन, ये सारी चीज़ों को भी कोर्ट ध्यान में रख करके मेंटेनेंस और एलिमनी का जो प्रश्न है उसका सॉल्यूशन देती है। बेहतर आप ज़रा गो थ्रू करें और भी सारे जजमेंट, या नाव्या वर्सेस शिव प्रसाद 2015 का जजमेंट आप ज़रूर गूगल में सर्च करें, ज़रा गो थ्रू करें क्या कहता है वो। आपके कोई प्रश्न है फैमिली लॉ से संबंधित या कोई भी कानूनी प्रश्न, अगर आप मुझे डायरेक्टली बात करके जानना चाहते हैं कि भाई इस प्रॉब्लम को कैसे सॉर्ट आउट करें, कैसे सॉल्व करें, आप कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डिटेल है, लिंक है, जहां से डायरेक्टली आपकी और मेरी हो जाएगी बात। आप सभी कीमती और महत्वपूर्ण समय जो आपका मुझे देते हैं, इसके लिए आप सभी का विशेष तौर पर धन्यवाद।